कॉपर में 21 महीनों का निचला स्तर आने के बाद थोड़ी रिकवरी आई। इनफैक्ट कई सारे मेटल्स ऐसे हैं जो निचले स्तरों से थोड़े थोड़े रिकवर होने के मूड में है।
अच्छा
तो आइए मेटल्स में रिकवरी क्यों आ रही है, कितनी आ रही है और कितनी टिकाऊ है, ये सब जानना जरूरी है, क्योंकि आज मेटल स्टॉक्स ही है जो एक्शन में है। खाली एक टाटा स्टील को छोड़ दे तो रिजल्ट के बाद बाकी सारे स्टॉक्स आज अच्छी मजबूती के साथ ट्रेड करें। तो नेहा हमारे साथ है इस वक्त। नेहा बताइए क्या है वजह कॉपर में स्पेशली रिकवरी की?
सर LME कॉपर निचले स्तरों से हमने देखा है कि दो वीक के हाईस पर चले गए हैं और जब मैं निचला स्तर की बात कर रही हूँ मतलब 20-21 महीने का हाई, और हम लगातार उसे रिपोर्ट, माफ कीजिएगा 20-21 महीने का लो, वो हमने लगातार रिपोर्ट कर भी रहे थे कि कितनी गिरावट आ रही है और कॉपर सबसे ज्यादा इफेक्टेड था।
हम्म।
वो इसलिए क्योंकि इसको डॉक्टर कॉपर भी कहा जाता है, क्योंकि इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये पूरे मेटल पैक को लीड करता है और इसलिए क्योंकि कंस्ट्रक्शन में, ट्रांसपोर्टेशन में, इलेक्ट्रिकल में हर जगह कॉपर का इस्तेमाल होता है, इंफ्रास्ट्रक्चर प्रॉपर्टी में।
अच्छा, लेकिन डॉक्टर लगाने के पीछे बिना पढ़ाई के डॉक्टर की डिग्री मिली कॉपर को, ऐसे कोई
<laughs> वो सर इस इंडस्ट्री में
हम भी लेना चाहते हैं, हम जैसे बंसल जी ने ले रखी है।
हाँ, हमारे क्या पैनल के तो हैं वो डॉक्टर।
हाँ।
हाँ, हमारे बंसल जी बिना डिग्री वाले हैं सर।
हाँ, तो ये ये भी self profess.
हाँ, ऐसे ही है। Okay Okay.
Sir coming back to the topic, तो 15 जुलाई को हमने अधिकतर मेटल्स में उनके रिस्पेक्टिव लोज बनते हुए देखे।
हम्म।
आज इनफैक्ट LME निकल भी हमने देखा तीन हफ्ते के हाइस पे चला गया, LME जिंक पर भी दो हफ्ते के उच्चतम स्तर बनते हुए दिखाई दिए। लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंटली कॉपर यहां पर नजर डालनी होगी। एमसीएक्स पर कॉपर 19 महीने के लोज छुए थे इसने छह सौ रुपए के पास, उसी टाइम फ्रेम में चौदह पंद्रह जुलाई के आसपास उससे वहां से रिकवरी देखने को मिली है। सप्लाई के कंसर्न तो लगातार बने हुए थे, रिकॉर्ड लोस पे हमने चाहे शंघाई वेयर हाउस हो या फिर LME वेयर हाउस हो, लेकिन ये जो नया फैक्टर निकल कर आया है सप्लाई साइड का वो ये है कि दुनिया के जितने बड़े मेटल माइनर्स हैं वो जो एक एक करके अपने तिमाही नतीजे पेश कर रहे हैं, बहुत खराब नंबर्स आ रहे हैं और सब इसी बात की तरफ इशारा कर रहे हैं कि मेटल्स में खासतौर से कॉपर में एक जबरदस्त सप्लाई टाइटनेस की स्थिति बनती हुई दिख रही है। लेटेस्ट इनलाइन एमएमजी लिमिटेड, चीन का माइनर, इन्होंने कॉपर आउटपुट पे जो अपना टारगेट था वो ही स्थगित कर दिया है। ये इनफैक्ट बहुत रेयरली होता है। तीन सवा तीन लाख टन के आसपास के आउटपुट का इन्होंने साल की शुरुआत में टारगेट दिया था। पहली छमाही में महज एक लाख टन हुआ और अब उन्होंने वो खारिज ही कर दिया, कोई नया टारगेट रखा ही नहीं क्योंकि आउटपुट इनका साठ परसेंट गिर गया है। पेरू की लाबाम्बास माइन है जो कि दुनिया की सबसे बड़ी कॉपर माइंस में से आ जाती है, आउटपुट घटा है, ऑपरेशनल दिक्कतें हैं और नया टारगेट इन्होंने दिया ही नहीं है। फ्री पोर्ट मैकमोरान, इन्होंने भी हाल फिलहाल में अपने नंबर्स जारी किए, खराब नंबर्स थे। इन्होंने कहा है कि आगे भी दिक्कतें रहेंगी, नई खदानों पर ऑपरेशंस बहुत मुश्किल हो गए हैं क्योंकि कॉपर की कीमतें हाई से तीस बत्तीस परसेंट गिर चुकी हैं और इस वजह से आगे जाते हुए इनके लिए इन्वेस्टमेंट में भी दिक्कतें होंगी। ग्लोबल सप्लाई की स्थिति खराब रहने की संभावना है। चिले के माइनर एंटोफागास्टा, इनका तो पहली छमाही में जो उत्पादन है वो 26 परसेंट घटा है। पूरे साल का उत्पादन अनुमान साढ़े छह लाख टन से घटता दिख रहा है। बाकी भी जितने माइनर्स हैं उन्होंने चाहे निकल हो या कॉपर हो उनका आउटपुट घटा है और गोइंग फॉरवर्ड उत्पादन का अनुमान घटाया ही है। मैंने कुछ ब्रोकिंग फर्म से बात की कि इन सब के मद्देनजर क्या कीमतों में स्ट्रेंथ दिख रही है, तो उनको लगता है कि आने वाले तीन से चार हफ्तों में और छह से सात परसेंट का अपसाइड दिख रहा है। LME कॉपर की बात करें, मोतीलाल ओसवाल का मानना है कि आने वाले दो से चार हफ्तों में आठ हजार एक सौ डॉलर तक का लेवल कॉपर में देखने को मिल सकता है, जो कि बाय the way आज सात हजार छह सौ पचास डॉलर के इर्द गिर्द ट्रेड कर रहा है। आईआईएफएल का मानना है कि अठहत्तर सौ से आठ हजार डॉलर और एलकेपी सिक्योरिटीज मानते हैं कि अपसाइड तो आठ हजार दो सौ डॉलर तक का भी लेवल आपको आने वाले पंद्रह से पंद्रह से तीस दिन के अंदर देखने को मिल सकता है। सो बेसिकली छोटी अवधि में कॉपर की कीमतों में अलॉन्ग विद अदर मेटल्स कुछ अपसाइड डेफिनेटली दिख रहा है।
ओके, तो ये है आपके लिए पूरी की पूरी मेटल्स पर इस वक्त एक्शन एक्शन जो।